जैसा कि लास्ट एपिसोड में हमने देखा कि श्रेक स्कूल और फ्रेंजी बैटल टीम के बीच फाइट शुरू हो गई थी। अब दोनों एक दूसरे पर अपने अपने तरीके से हमला करते हैं, लेकिन फ्रेंजी बैटल टीम निंग रोंग रोंग और ऑस्कर पर ज्यादा ध्यान देते हैं। वो ऑस्कर और निंग रोंग रोंग को पहले घायल कर देना चाहते थे क्योंकि वो पीछे रहकर इनको पावर प्रोवाइड कर रहे थे। अब फ्रेंजी बैटल टीम ऑस्कर को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं, लेकिन तभी टैंग शैंग उन्हें ब्लू सिल्वर प्लांट की मदद से रोक लेता है और अब सभी में बहुत फाइट होती है। लेकिन तभी टैंग शैंग को याद आता है कि ग्रैंड मास्टर ने कल हमें समझाया था कि हमें फ्रेंजी बैटल टीम में जो असिस्टेंस ब्रांच के लोग हैं उन पर अटैक करना है, क्योंकि इस टीम में जो असिस्टेड ब्रांच का वॉरियर है वो मिलेनियम रैंक पर है, यानी वो पीछे से उनकी स्ट्रेंथ को कहीं ज्यादा गुना बढ़ा देगा। अब टैंग शैंग और बाकी सब उसी असिस्टेड ब्रांच वाले की तरफ जाने लगते हैं, लेकिन वो इस काम में देरी कर देते हैं और असिस्टेड ब्रांच वाला वॉरियर अपनी सोल पावर का यूज करते हुए सभी की स्ट्रेंथ और पावर बढ़ा देता है, जिससे सब बहुत ज्यादा शक्तिशाली हो जाते हैं। अब वो सब श्रेक स्कूल को पीट सकते हैं, इसलिए टैंग शैंग ऑस्कर के फ्लाइंग सॉसेज का यूज करके ऊपर उड़ने लगता है। अब श्रेक स्कूल ऊपर उड़ने लगता है ताकि वो फ्रेंजी बैटल टीम के हमले से बच सके, लेकिन अभी भी वो उन पर पत्थर और जाला फेंककर अटैक कर रहे होते हैं। असल में आसमान में उड़कर टैंग शैंग असिस्टेड ब्रांच वाले की सोल पावर खत्म होने का वेट कर रहा है, क्योंकि उसके खत्म होने के बाद ही टैंग शैंग और बाकी सब इनको हरा पाएंगे। लेकिन उनकी सोल पावर बहुत देर बाद खत्म होने वाली है और इस बीच फ्रेंजी स्कूल के बच्चे आसमान में उड़ रहे सब बच्चों को घायल कर देते हैं और अब सिर्फ टैंग शैंग बचता है। अब फ्लाइंग सॉसेज की पावर भी खत्म हो गई थी और अब सब नीचे आ जाते हैं। अब टैंग शैंग जो कि अकेला हो चुका है, उसे फ्रेंजी बैटल टीम के साथ फाइट करनी है। लेकिन खुशी की बात यह है कि फ्रेंजी बैटल टीम के पास जो असिस्टेड ब्रांच का वॉरियर है उसकी सोल पावर अब ड्रेन यानी खाली हो चुकी है। लेकिन फिर भी अभी भी फ्रेंजी बैटल टीम को फुल कॉन्फिडेंस था, क्योंकि अब उन्हें सिर्फ टैंग शैंग को हराना था। वो छह बच्चे थे और टैंग शैंग अकेला, लेकिन उन्हें ये नहीं पता था कि टैंग शैंग कितना ताकतवर है। इसलिए जब एक स्पाइडर गर्ल उस पर वेब फेंकने की कोशिश करती है तो टैंग शैंग उसके वेब में नहीं फंसता, लेकिन वो स्पाइडर गर्ल खुद उसके वेब में फंस जाती है क्योंकि उसकी खुद की थर्ड स्पिरिट रिंग स्पाइडर की है। अब सब लोग ये देखकर टैंग शैंग को चीयर करने लगते हैं, लेकिन टैंग शैंग उन्हें चुप कराता है क्योंकि अभी तो टैंग शैंग को और भी कुछ करना बाकी था। अब टैंग शैंग बाकी जो छह वॉरियर बच्चे हैं उनको अपने सिल्वर प्लांट से पकड़ता है और सभी को एक बारी में घायल कर देता है और टैंग शैंग जीत जाता है। और अब पहले से ज्यादा ऑडियंस तेज साउंड करते हुए टैंग शैंग को चीयर करती है और इस तरह से श्रेक स्कूल जीत जाता है।
अब सब बहुत खुश होते हैं। अब सभी रूम में आते हैं जहां ग्रैंड मास्टर उनकी तारीफ करता है और सभी बहुत खुश होते हैं, जिसके बाद अब ग्रैंड मास्टर उन्हें आज रेस्ट करने को कहता है क्योंकि अब कल से उन्हें और दो-दो लड़ाई लड़नी है। अब तीनों टीचर बाहर चले जाते हैं और आपस में मस्ती मजाक करते हैं। अब फिर अगले दिन भी वो ऐसी ही लड़ाई लड़ते हैं और लड़ाई लड़ते लड़ते काफी देर हो जाती है और इन सभी लड़ाइयों में श्रेक स्कूल की जीत होती है। टैंग शैंग की टीम का नाम अब पूरे शहर में फेमस हो जाता है और शहर के छोटे-छोटे बच्चे तो श्रेक सेवन डेविल्स का मास्क पहनने लगते हैं। श्रेक सेवन डेविल्स 27 मैच लगातार बिना हारे जीती थी, जिस वजह से उसका नाम अब बहुत बढ़ चुका था। और अब फिर एक दिन ग्रैंड मास्टर अगले दिन की फाइट के लिए रजिस्ट्रेशन कराने जाता है और वहाँ जब वो रजिस्ट्रेशन करा रहा होता है, वहाँ सोल एरिना का हेड उससे मिलने आता है और उसके सामने अपनी एक बात रखता है। वो ग्रैंड मास्टर को बताता है कि दूसरे शहर के सोल एरिना से हमारे यहाँ सिल्वर रैंक के योद्धा लड़ने आ रहे हैं और हमारे सोल एरिना में कोई सिल्वर बैच की टीम नहीं है जो उन्हें हरा सके। हमारे में तो कोई ऐसी भी टीम नहीं है जो उनके सामने पाँच मिनट भी टिक पाए। इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप श्रेक सेवन डेविल्स को उनके साथ लड़ाओ। अब ग्रैंड मास्टर पहले तो मना कर देता है क्योंकि Shrek seven devils silver badge के साथ लड़ेंगे, ये थोड़ा ज्यादा हो जाएगा। लेकिन सोल एरिना का ओनर उन्हें समझाता है कि उनकी फाइटिंग स्किल्स को देखकर कोई भी बता सकता है कि वो सिल्वर बैज के केपेबल हैं और सिल्वर बैज भी उन्हें एक दो दिन में मिलने ही वाला है और अगर वो इस मैच को लड़ेंगे तो उन्हें सोल एरिना की तरफ से दस हजार सोने के सिक्के दिए जाएंगे। अब ये सुनकर ग्रैंड मास्टर एग्री कर लेता है और अब ओपोनेंट टीम की डिटेल्स लेकर वहां से चला जाता है। अब वो फिर रूम में आता है और सबको ये बात बताता है और कहता है कि जो दस हजार सोने के सिक्के आएंगे उनमें से सब एक एक हजार रखेंगे और जो तीन हजार सोने के सिक्के होंगे उन्हें स्कूल की प्रोग्रेस में लगाया जाएगा, जिस पर सब एग्री कर लेते हैं। और अब वो ओपोनेंट टीम के टीम मेंबर्स के बारे में डिस्कस करते हैं। इनका अब बहुत लंबा डिस्कशन चलता है जिसमें ये अलग-अलग ओपोनेंट को वन बाय वन डिस्कस करते हैं। अब उन्होंने क्या डिस्कस किया वो आपको मैच के दौरान समझाएंगे, क्योंकि अभी समझाने पर आपको सब कॉम्प्लेक्स लगने लगेगा और सब सर के ऊपर से जाएगा। तो अब सब तरह की प्लानिंग करने के बाद तांग शैंग अपने टीम मेंबर्स को मोटिवेट करता है और कहता है कि हमने 27 मैच लगातार जीते हैं, जिस वजह से हम ये मैच भी जीतेंगे और अपने स्कूल का नाम रोशन करेंगे। अब सब बहुत मोटिवेट हो जाते हैं और सब साथ में एक दूसरे को चीयर करते हैं। जिस टीम से उनकी लड़ाई होने वाली है उसका नाम एम्परर बैटल टीम है। वो बहुत ज्यादा शक्तिशाली टीम है। अब हमें इस टीम को दिखाते हैं जिसके पास अब उस टीम का लीडर आता है और वो उन्हें श्रेक सेवन डेविल्स की सारी डिटेल्स बताता है और उन डिटेल्स को पढ़कर उन्हें भी समझ आ जाता है कि कल का मैच उनके लिए आसान नहीं होने वाला है। अब फिर अगले दिन मैच शुरू किया जाता है और इस बार सोल एरिना पहले से बड़ा डिसाइड किया जाता है और आज के मैच को देखने के लिए बीस हज़ार ऑडियंस आए हुए थे, क्योंकि अब ये मैच बहुत ज़्यादा बड़े लेवल पर होने वाला है। अब सब एक एक करके हीरोइक स्टाइल में रिंग के अंदर एंट्री मारते हैं और एक दूसरे की तरफ़ आगे बढ़ने लगते हैं। अब दीन ओपोनेंट टीम के लीडर को देखता है और वो उसे जाना पहचाना लगता है, जिस पर जब ग्रैंड मास्टर उससे इसके बारे में पूछता है तो दीन मैच के बाद उसके बारे में बताने का कहते हैं। अब रिंग के अंदर सब अपनी अपनी स्पिरिट सोल बाहर निकालते हैं और ये सीन देखने में बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, जिसके बाद हम ओपोनेंट टीम के लीडर को देखते हैं, जिसके पास ब्लू लाइटनिंग टी रेक्स की सोल रिंग थी और ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग पार है। बीस सोल टाइप में जो टॉप की सोल रिंग होती है, उसमें से एक लाइटनिंग टी रेक्स पार है। वही लीडर के साथ एक वॉरियर गर्ल है, जिसके पास पॉइजनस शक्तियाँ हैं और उनकी टीम में एक लड़का है, जिसकी स्पिरिट सोल रिंग पैंथर की है। ऐसे ही उनकी टीम में सबके पास खतरनाक खतरनाक स्पिरिट सोल वाले वॉरियर हैं। अब सबसे पहले तो वो हैंड टू हैंड कॉम्बैट करना शुरू करते हैं, लेकिन टैंग शैंग को ये बात अच्छे से पता थी कि हैंड टू हैंड कॉम्बैट करने में श्रेक स्कूल हार जाएगा, क्योंकि ओपोनेंट टीम बहुत ज़्यादा शक्तिशाली है। इसीलिए अब वो अपने उस प्लान को एग्जीक्यूट करना शुरू करता है जो उसने कल बनाया था। उन्होंने कल प्लान बनाया था कि वो असिस्टेंस ब्रांच के वॉरियर पर अटैक करेंगे ताकि बाकी सारी टीम थोड़ी कमज़ोर हो जाए। अब जो लोग हैंड टू हैंड कॉम्बैट कर रहे थे, जब वो हारने लगते हैं तो Tang Shang blue silver plant से अपनी टीम को बचा लेता है। अब लीडर का ध्यान तांग शैंग पर जाता है और तांग शैंग पर हमला करता है, लेकिन अभी के लिए सारी सिचुएशन तांग शैंग के कंट्रोल में थी, जिसकी वजह से तांग शैंग उससे बच जाता है। अब तांग शैंग ने यह भी प्लान बनाया था कि वो लीडर का ध्यान अपनी तरफ़ खींचेगा, क्योंकि असल में लीडर एक बहुत बड़ी फैमिली से ताल्लुक रखता है, जिस वजह से उसके अंदर बहुत ज़्यादा एरोगेंस है। तांग शैंग उससे वन टू वन कॉम्बैट करेगा और जब लीडर हार रहा होगा तो वो एरोगेंस में आकर कोई ना कोई गलती कर बैठेगा और इस गलती का फ़ायदा श्रेक सेवन डेविल्स उठा लेंगे और ओपोनेंट को हरा देंगे। अब प्लान के अकॉर्डिंग ऐसा ही होता है और जब लीडर एरोगेंस में आकर अपनी एनर्जी, जिसका नाम फ्यूरी ऑफ़ थंडरबोल्ट है, उसको छोड़ देता है और तांग शैंग अपनी ब्लू सिल्वर प्लांट का यूज़ करके उसे न्यूट्रलाइज करने का डिसाइड करता है, लेकिन उसकी छोड़ी गई एनर्जी इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थी कि तांग शैंग उसकी एनर्जी को न्यूट्रलाइज नहीं कर पाता, जिस वजह से तांग शैंग का ये वाला प्लान फेल हो जाता है। हालाँकि वो उसके अटैक को कई हद तक रोकने में कामयाब हो जाता है, जिस वजह से श्रेक सेवन डेविल्स को ज़्यादा नुकसान नहीं होता। अब फिर कैट गर्ल और बाकी सभी को गुस्सा आ जाता है और वो लीडर के अलावा बाकी जो ओपोनेंट वॉरियर थे उन पर अटैक कर देते हैं और अब इसमें श्रेक स्कूल जीतने लगता है।
जीवू लीडर पर हमला करती है और क्योंकि लीडर पहले थोड़ा घायल हो गया था और जीवू की स्पीड बहुत तेज थी और उसके पास अब थर्ड स्पिरिट रिंग भी आ चुकी थी, इसलिए वो लीडर को हवा में लेकर पीटने लगती है और लीडर इससे घायल हो जाता है। अब अपने लीडर को घायल देख सर्पेंट गर्ल को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है, क्योंकि वो अपने लीडर को पसंद किया करती थी। अब वो तुरंत अपने क्लैन का सबसे जहरीला जहर उन पर छोड़ देती है। वो ये भी नहीं देखती कि इस जहर से उनकी जान तक जा सकती थी, क्योंकि उसके ऊपर अब गुस्सा सवार हो चुका था। अब टैंग शैंग अपने सभी मेंबर्स को ब्लू सिल्वर प्लांट का यूज़ करते हुए पीछे खींचता है और एक ट्रिक अपनाता है। असल में सर्पेंट गर्ल ने उसके सामने पॉइजन से हमला किया है, जो बचपन से ही हिडन वेपन्स के अंदर पॉइजन से हमला करता आ रहा है। उसके पिछले जन्म में उसने पॉइजन के बारे में काफ़ी ज़्यादा स्टडी की थी, इसीलिए अब वो इस पॉइजन के इफ़ेक्ट को नलीफाई करने के लिए एक आइडिया सोचता है। वो अपने बेल्ट में से अल्कोहल निकालता है और उस अल्कोहल को वो मोटू की मदद से फायर लगवा देता है, जिस वजह से अल्कोहल हवा में फैल जाता है। और क्योंकि अल्कोहल के अंदर एंटीडोट मिलाया हुआ था, जिस वजह से पॉइजन नलीफाई हो जाता है और श्रेक स्कूल के सारे बच्चे बहुत खुश हो जाते हैं। अब फिर वो फिर से लड़ाई करने लगते हैं और इस लड़ाई में श्रेक सेवन डेविल्स जीतते हुए नज़र आते हैं। लेकिन तभी ब्लैक पैंथर की सोल रिंग वाला वॉरियर आगे आता है और अब बाकी ओपोनेंट्स भी अपनी सोल पावर का यूज़ कर लेते हैं और सब मिलकर जीवू और तांगशांग पर हमला करते हैं। तांगशांग तो उनसे लड़ने में बिज़ी हो जाता है, लेकिन जीवू को वो लोग हवा में फंसा देते हैं और जीवू हालाँकि टेलीपोर्ट होकर वहाँ से निकलने की कोशिश करती है, लेकिन वो हर बार और ज़्यादा फंसती चली जाती है और इस सब में जीवू घायल हो जाती है और घायल होकर नीचे गिरने लगती है। तांगशांग उसे हवा में गिरने से बचाता है और उसे बेहोश हुआ देखकर बहुत ज़्यादा उदास हो जाता है और फिर इसी तरह ये एपिसोड यहीं खत्म हो जाता है।